अस्सलाम वालेकुम। तो यार काफ़ी सारे भाई कमेंट कर रहे थे कि अली भाई आईपैड के ऊपर वीडियो बनाएं, तो यार इस वीडियो में मैं आपको चार पांच आईपैड ही बताऊंगा, ठीक है। तो ये आप लोग ले सकते हो, साथ में इनकी प्राइस भी मैं आपको बताता जाऊंगा। सबसे पहले अगर आईपैड की बात करें तो आपको पाकिस्तानी मार्केट्स में जो साठ से सत्तर हज़ार में ईजिली मिल जाता है वो है भाई iPad mini five. तो भाई इस डिवाइस में आपको ए ट्वेल्व बायोनिक की चिप मिल जाती है। इसके अलावा इक्यावन सौ चौबीस एम एच की इसकी बैटरी है। और अगर pubg में खेलने की बात करें तो तीन साढ़े तीन घंटे ये डिवाइस आराम से चल जाती है। और इसके अलावा बाय डिफ़ॉल्ट इसमें आपको सिक्सटी एफ पी एस देखने को मिलता है क्योंकि इसका रिफ्रेश रेट सिक्सटी हर्ट्ज़ है। और टच सैम्पलिंग की बात करें तो आपको एक सौ बीस हर्ट्ज़ का टच सैम्पलिंग इसमें देखने को मिलता है। और रिकॉर्डिंग की बात करें कि रिकॉर्डिंग में ये डिवाइस कैसी चलती है, रिकॉर्डिंग में थोड़ी सी लैग करती है, लेकिन अगर आप लोग कूलिंग फ़ैन लगाओगे इसके साथ तो फिर कुछ ना कुछ बचत हो जाएगी। बहरहाल स्टिल अगर आप लोग कम्पिटेटिव खेलते हो, कम्पिटेटिव में अगर आप लोग रिकॉर्डिंग करते हो तो, तो फिर आपकी डिवाइस ये लैग करेगी, ठीक है, क्योंकि ये डिवाइस काफ़ी ओल्ड हो चुकी है। और इसके मुकाबले में आपको पता है ना, जब आईफोन फिफ्टीन आया है उसकी वजह से इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा डाउन हुई है। तो इसके ऊपर वैसे मैंने का, काफ़ी डिटेल पे वीडियो बनाई है, अगर डिटेल चाहिए तो वो मेरे चैनल पे मौजूद है, वो आप लोग वहाँ से देख सकते हो। और इसकी प्राइस की बात करें तो साठ से पैंसठ हज़ार में ये डिवाइस इजीली आपको पाकिस्तानी मार्केट्स में मिल जाती है। और अगर दूसरी डिवाइस की बात करें तो वो है भाई Xiaomi pad 5, ठीक है, ये पाकिस्तान में ऑफिशियली लॉन्च हुआ हुआ है, ठीक है, ये पाकिस्तान में आपको इजीली मिल भी जाता है। और इसकी प्राइस की बात करें तो ये आपको साठ से पैंसठ हज़ार या सत्तर हज़ार में इजीली ये भी डिवाइस मिल जाती है पाकिस्तानी मार्केट्स में। और अगर इसके प्रोसेसर को लेकर बात करें तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी का देखने को मिलता है प्रोसेसर, जो कि काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का आपको रिफ्रेश रेट इसमें देखने को मिलता है। और इसके अलावा इसमें जो है ना आपको टू फोर्टी हर्ट्ज़ का टच सैम्पलिंग भी देखने को मिलता है। और इसमें जुगाड़ लग सकता है, आप लोग नाइन्टी भी कर सकते हो। वो मैंने काफ़ी सारी पहले भी आपको वीडियोज़ में बताया हुआ है कि आप प्ले स्टोर से नाइन्टी एफ पी एस वाली एक ऐप डाउनलोड करके इसमें लगा सकते हो, तो ये डिवाइस नाइन्टी भी हो सकती है, ठीक है ना, क्योंकि ये एंड्रॉयड की डिवाइस है तो इसमें कोई ना कोई जुगाड़ लग सकता है, एप्पल की नहीं है। एप्पल वालों में कोई भी जुगाड़ नहीं लग सकता, वो जैसे देते हैं sixty F P S by default उसी पे आपको खेलना पड़ेगा। और इसके अंदर आपको सतासी सौ बीस एम एच की बैटरी मिलती है और तैंतीस वाट की फास्ट चार्जिंग भी मिल जाती है। और रिकॉर्डिंग के साथ ये डिवाइस बहुत ज़्यादा अच्छी चलती है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ किया गया है इसको गेम के लिए, ठीक है ना। तो इसमें आप रिकॉर्डिंग के साथ टी डी एम भी खेल सकते हो और क्लासिक अगर टूर्नामेंट्स खेलना चाहो with cooling fan, cooling fan लगा के, कूलिंग फ़ैन भी मैं आपको काफ़ी सारी वीडियो में बताया हुआ है कि आप डी एल टेन ले सकते हो मीमो कंपनी का, ठीक है, वो दराज से आपको ईजिली मिल जाता है, मैं भी वही यूज़ करता हूँ। तो सबके लिए आप वही यूज़ कर सकते हो। उसमें आपको एक एक्स्ट्रा पावर बैंक लेना पड़ेगा या बैटरी आप लोग मत लीजिएगा उसके साथ, पावर बैंक एक ले लीजिएगा, ठीक है, वो डिवाइस ठीक चलेगी। और जो तीसरा आप लोग ले सकते हो दो हज़ार चौबीस में वो है भाई iPad mini 6। अब ये डिवाइस आपको पता है ना, काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि टी डी एम के लिए जो है ना आईपैड ठीक नहीं होता, लेकिन टी डी एम और क्लासिक दोनों के लिए ये डिवाइस बेस्ट है, ठीक है। इसमें ए फिफ्टीन बायोनिक की आपको इसमें चिप मिलती है जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल चिप है इस रेंज में। और ये डिवाइस आपको नब्बे से एक लाख में इजीली मिल जाएगी पाकिस्तानी मार्केट्स में। ओ एल एक्स पे भी आप इसकी प्राइस विजिट कर सकते हो कि प्राइस इसकी कितनी है, लेकिन O L x से, ओ एल एक्स से अगर आप लोग बाय कर रहे हो ना तो देख के बाय करना, वहाँ पे चूना बहुत ज़्यादा लगता है। तो कोई भी आपको कहे ना कि हमें हाफ़ पेमेंट सेंड कर दो या हाफ़ से ज़्यादा पेमेंट सेंड कर दो, हम आपको भेज देंगे, तो मत सेंड करिएगा, पहले आप लोग लीजिएगा। देखो अगर आप लोग एक लाख दे रहे हो ना किसी डिवाइस के लिए तो उसको आप मिल के भी ले सकते हो उसके लिए, ठीक है, उसको कहो कि हम मिल के लेंगे आपसे, अगर हम लोग एक लाख सर खर्च कर सकते हैं तो एक दो हज़ार किराए का भी खर्च करके आपके पास आ सकते हैं, ले सकते हैं। तो ऑनलाइन में बहुत ज़्यादा फ्रॉड होता है, तो इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि ऑनलाइन से बच के रहिएगा। और ये डिवाइस आपको बाय डिफ़ॉल्ट सिक्सटी एफ ही देती है, ठीक है, नाइन्टी एफ का सपोर्ट इसमें नहीं है और इसमें कोई भी जुगाड़ नहीं लग सकता क्योंकि ये एप्पल की डिवाइस है भाई। तो सिक्सटी है तो सिक्सटी पे ही आपको खेलना पड़ेगा, लेकिन प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ है ना, तो सिक्सटी एकदम आपको कॉन्स्टेंट मिलता है। जो टूर्नामेंट्स हैं ठीक है ठीक है, अगर आप लोग टूर्नामेंट्स वगैरह खेलते हो तो वहाँ पे थोड़ा बहुत लैग करेगी ये डिवाइस, तो वहाँ पे आप लोगों को कंप्रोमाइज़ थोड़ा बहुत करना पड़ेगा। बट स्टिल अगर आप लोग कॉन्करर पुश करते हो या फिर टी डी एम टूर्नामेंट्स खेलते हो या रैंक पुश करते हो, कुछ भी करते हो, तो ये डिवाइस आपको बहुत ज़्यादा अच्छी एक परफॉर्मेंस देगी। और एक और डिवाइस जो कि आपको कभी भी कोई परेशानी नहीं करेगी, आप लोग इसको टी डी एम के लिए ले सकते हो, क्लासिक के लिए ले सकते हो, कम्पिटिटिव के लिए ले सकते हो, को, कोई किस्म का इसमें लैग नहीं आना, ठीक है। बड़े बड़े यूट्यूबर्स इस पर खेलते हैं। उसका नाम है भाई iPad pro eleven inch third generation M one chip वाला, ठीक है ना। तो ये डिवाइस आपको पाकिस्तानी मार्केट्स में तकरीबन एक लाख साठ हज़ार, एक लाख सत्तर हज़ार में ईजीली मिल जाती है। और इसके अंदर जो एम वन चिप है ना, ये आईओएस अपने लैपटॉप्स वगैरह में यूज़ करता है, तो इतनी ज़्यादा ये पावरफुल चिप है, ठीक है ना। तो अगर ब्लैक शार्क या रेड मैजिक की डिवाइसेज़ है ना, उनके साथ अगर कंपेयर करें तो वो भी डिवाइसेज़ इनका मुकाबला नहीं कर सकती। इसके जो चिप है ना, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल एक चिप इसमें लगाई गई है। और इस डिवाइस में आपको बाय डिफ़ॉल्ट 90 एफ देखने को मिल जाता है, ठीक है। 90 एफ का मज़ा आप लोग इस डिवाइस में ले सकते हो। और 90 एफ ऐसा नहीं कि इसमें 90 एफ जो है ना वो ऑप्टिमाइज़ नहीं है, 90 एफ बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ है और स्टेबल आपको एफ मिलते हैं 85, ठीक है, और 80 से ऊपर ही मिलते हैं इसके एफ लेकिन अभी गर्मियाँ आ रही हैं तो इसमें भी आपको कूलिंग फ़ैन लगा के ही इसको यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है ना। काफ़ी सारे यूट्यूबर्स इस पर कूलिंग फ़ैन लगा के ही इसको यूज़ करते हैं, तभी इसकी परफॉर्मेंस आपको अच्छी मिलती है। लेकिन कूलिंग फ़ैन के अगर बगैर भी आप लोग खेलते हो तो ये डिवाइस इतनी हीट नहीं होती, क्योंकि बहुत ज़्यादा पावरफुल इसके अंदर चिप लगाई गई और बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ है इसमें, ठीक है ना। तो ये डिवाइस आपको एक लाख सत्तर हज़ार, एक लाख अस्सी हज़ार में पाकिस्तानी मार्केट्स में ईजिली मिल जाती है। और इसके अलावा एक और भी आती है m2 chip वाली, वो इससे भी ज़्यादा पावरफुल है, ठीक है। लेकिन वो आ, उसकी प्राइस काफ़ी ज़्यादा है, तो इस वजह से उसको मैं डिस्कस नहीं कर रहा। तकरीबन दो तीन लाख उसकी प्राइस है, तो इस वजह से मैं यही कह रहा हूँ कि आप लोग एम वन चिप वाला ये जो मैंने बताया इसको ले लो। ये पाकिस्तानी मार्केट्स में मिल भी आपको ईजिली जाएगा और pubg परफॉर्मेंस भी बहुत ज़्यादा इसकी अच्छी है और ऑप्टिमाइज़ भी है। तो इस पर मैं अगर आप लोग डिटेल चाहते हो तो डिटेल पे मैं वीडियो बना दूंगा। अभी अगर मैं इसकी ज़्यादा डिटेल देखने लग जाऊँ तो काफ़ी ज़्यादा वीडियो लंबी हो जाएगी। और हाँ, एक और बात आपको बतानी थी, हर वीडियो में मैं बताता हूँ कि पाकिस्तान में ऐसी काफ़ी सारी डिवाइसेज़ आ रही हैं जो पाकिस्तान में वैल्यू फॉर मनी नहीं है, बॉक्स पैक आ रही हैं, क्योंकि आप लोग ज़्यादा बॉक्स पैक की तरफ भागते हो, ठीक है। तो साठ से सत्तर हज़ार में, अस्सी हज़ार में जो है ना वो स्नैपड्रैगन 680 प्रोसेसर वाले फ़ोन्स आ रहे हैं। तो कोई भी डिवाइस लेने से पहले ना मुझसे पूछ ज़रूर लीजिएगा, ठीक है। आपको पता ही है कि मैं सभी को रिप्लाई करता हूँ और इंस्टेंट ही रिप्लाई करता हूँ। और अगर आपने किसी और डिवाइस का पूछना हो तो वो भी आप लोग पूछ सकते हैं, आपको पता ही है कि मैं सभी को रिप्लाई करता हूँ। और अगर आप लोग मेरी सपोर्ट करना चाहते हैं, मुझे हेल्प करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।